नेक्स्ट कॉलर है सुर्भी पटना से हमारे साथ स्वागत है सुर्भी आपका हान जी बौलिये मेरे उम्हों 19 शाला है और मेरे पापा के हाथ मेरे पापा किया चिपा से 15 और उनके हाथ में बहुत जंजंजनार रहती है और मेरा क्या है कि मेरा एक शरीर का रंग नहीं है बड़ा शेहरे का रंग कुछ और कंडे के नीचे का कुछ और ऐसे और मेरी ममी को नीज नहीं आ रहा है तो नहीं पाती है थीक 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 तो यह अगर आपके पापा देख रहे तो यह दिए मौंड़े यहीं पर रहे यह नहीं उठने चाहिए गरदन जाए ऐसे ऐसे अपने पापा से कही दो चार मिनिट ऐसा करना है रोजाना चाहे किस्तों में करें इस टाल मिनिट में करें एक- एक मिनिट करके चार बार कर लें एक तो यह एक यह एक यह एक यह एसे दो-चार मिनिट यह भी करना है पूरे दिन में और मुझे अमीद है कि इसी से फाइदा हो जाएगा उनको दस दिन बाद और अगर फिर भी नहों तो आप गॉंद सिया एक काला गॉंद आता है गॉंद सिया बोलते हैं उसे कड़वा होता है महंगा होता है और नकली भी बहुत मिलता है तो यह 100 ग्राम खरीद लें आदा ग् ग्राम शाम दें और यह 100 ग्राम गॉंद खत्म होने से पहले आपके पापा को फाइदा होना मुम्किन है मम्मी का नीद नहीं आती होने मम्मी को रोज आना रात के समय अलोवीरा तो आप जानते हैं अलोवीरा का सिर्का दो या तीन चोटे चाय के चमच पानी में मिलाके य या उनके सब्जी सालन में मिला दिया करें अलोवीरा का सिर्का यानि वेनेगर तो जिस दिन से शुरू करेंगे मम्मी को तो उसी दिन से फाइदा शुरू हो जाएगा और आप बहुत खुश हो जाएंगे आपके रंग के लिए मैं एक तवा बताता हूं और वो यह है कि अ अल्सी 300 ग्राम अल्सी आपकी मम्मी जानती होंगी अगर आप ने जानते अल्सी लीजिए साफसुफ कीजिए 300 ग्राम और हलका सा भून लीजिए फिर इसका पाउडर बना दीजिए अपने पास रखिये और edited 300 ग्राम और 100 ग्राम गौन मौरिंगा इसमें मिलाइए और आदे से एक चमच दिन में दो बार खाईए पानी के साथ खाएं पतली सी हैं तो दूद के साथ खाएं हेल्दी हैं तो पानी के साथ खाएं मुझे अमीद है आपको भी फायदा होना मुझे है